हेलो स्टूडेंट्स तो ज्ञान सागर का दसवां पाठ बातचीत की कला। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि हम इस पाठ में हम बहुत अच्छी अच्छी बातें हम इसमें पढ़ रहे हैं। देखिए, बातचीत करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है और हम अपने आप को निपुण कैसे बना सकते हैं, हम अपने चरित्र का निर्माण कैसे कर सकते हैं, हमारे चरित्र निर्माण में किन किन का योगदान रहता है। तो कितने सारे प्रश्नों का, कितने सारे प्रश्नों का जवाब हमें यहाँ पर मिल जाता है। तो ये पाठ आप बड़े ध्यान से इसको देखिए, प्रश्न जो हमने कहे, इनके उत्तर आप ध्यान से इसके सोचें। चलिए, पाठ को हम आगे बढ़ाते हैं, साथ ही साथ हम इन बातों को भी अंडरलाइन कर लेते हैं, ठीक है। हम्म, ये रह गया था आपका अंडरलाइन करने के लिए कि बातचीत में अधरों पर छाई निश्चल स्वाभाविक मधुर मुस्कान, ठीक है। और मुस्कुराहट यदि एक और प्रसन्नता, सद्भावना, मैत्री बढ़ाती है तो दूसरी ओर परेशान, उद्विग्न और उदास लोगों के लिए राहत और भग्नाश जनों के लिए प्रेरणा स्रोत सिद्ध होती है। तो चलिए पाठ को आगे बढ़ाते हैं कि पुष्प की गंध की तरह मुस्कुराहट सबको सुवासित कर देती है, ठीक है। जैसे पुष्प की गंध होती है ना, कैसे खुशबू होती है, वो सबको प्रभावित करती है, वैसे ही मुस्कुराहट भी है, ठीक है। सरल हृदय में ही स्वाभाविक मुस्कुराहट प्रस्फुटित होती है, ठीक है। प्रस्फुटित मतलब खिलना। अब सरल हृदय, अगर मैंने कहा ना जैसे शकुनी की तरह जैसे स्वार्थी और कुटिल कोई होगा तो उसके हृदय में थोड़ी ना वैसी मुस्कुराहट थोड़ी ना उसके सामने आएगी, वैसी थोड़ी ना उसकी खिल के सामने आएगी, वो पता चल जाता है कि ये किस तरह की मुस्कुराहट है। तो सरल हृदय में ही स्वाभाविक मुस्कुराहट प्रस्फुटित होती है, जो मनुष्य के हृदय की निर्मलता और प्रेम का प्रतीक होती है। कपट, स्वार्थ और गुरुता और हीनता की भावना से ग्रस्त कुटिलतापूर्ण मुस्कुराहट बनावटी होती है, जो बातचीत की रोचकता को समाप्त कर देती है। देखिए, अगर कुटिल हैं आप, आपकी मुस्कुराहट बनावटी है, तो आपकी बातचीत की जो रोचकता है ना, वो बिल्कुल समाप्त हो जाएगी, है ना। क्यों? क्योंकि सामने वाले को समझ में आता है कि ये जो है बड़े स्वार्थपन से और बड़ा कमेंटिंग वे में और किस तरह से वो बात कहना चाह रहा है, तो वो सुनने को उसका मन नहीं करेगा, तो रोचकता कहाँ से आएगी जब सामने वाला भी आपको सुनने को तैयार नहीं है, है ना। तो इस तरह से रोचकता जो है वो समाप्त हो जाती है। मुस्कुराहट का अक्षय कोश लुटाने वाले गरीब नहीं होते। स्माइलिंग फेस के साथ रहेंगे तो अक्षय कोश, ठीक है, कोश यानी कि आपका जैसे ये डिक्शनरी वाला कोश नहीं है, जैसे आपका होता है ना खजाना, एक खजाना हम कह सकते हैं, ठीक है? तो वो गरीब नहीं होते ऐसे लोग, उनके तो दोनों हाथ में लड्डू होते हैं, जाता कुछ नहीं, मिलता बहुत कुछ है, ठीक है? तो आ, हंसना, हंसने के साथ किसी बात को कहना, तो उसमें जाना तो आपको कुछ नहीं है ना, मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है? आपको मिलेगा ही ना, आपको सबसे अच्छी बातें सुनने को मिलेगी कि ये व्यक्ति कितना अच्छा है, इसका व्यक्तित्व कितना अच्छा है, ये कितना प्रभावित करता है सबको, ऐसी बातें तो सुनने को मिलेंगी। अच्छा ही अच्छा तो मिलेगा, बुरा तो कुछ नहीं और जाएगा भी कुछ नहीं आपका, ठीक है? एक दिन एक नवविवाहिता, देखिए अब ये मुस्कुराहट के साथ बात कह दी जाए तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है, तो ये ध्यान देंगे आप, है ना? तो देखिए एक दिन एक नवविवाहिता स्त्री ने रेडियो खोला, ठीक है? अब रेडियो सुनते थे पहले, तो अब रेडियो उसने खोला तो देखिए क्या हुआ, नवविवाहिता न्यूली मैरिड जो थी, उसमें एक ही स्टेशन पर दो भिन्न कार्यक्रम सुनाई दे रहे थे। कई बार होता है ना कि वो स्टेशन दोनों मिक्स हो जाते हैं और फिर एक ही स्टेशन पर दो दो बातें सुनाई देती हैं, है ना, आधा कुछ और आधा कुछ। तो एक में प्रातःकालीन व्यायाम आ रहा था तो दूसरे में पकवान बनाने की विधि बताई जा रही थी। अब रेडियो से आवाज़ आ रही थी, अब सुनिए स्वादिष्ट व्यंजन की विधि। अब रेडियो से क्या आवाज़ आ रही थी कि अब सुनिए स्वादिष्ट व्यंजन की विधि, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, अब सुनिए स्वादिष्ट व्यंजन की विधि। तो अपने हाथ कूल्हों पर रखिए, ठीक है, एक बर्तन में थोड़ा आटा लीजिए। अब दोनों मिक्स हो रहे हैं स्टेशन, देखिए कैसे हो रहा है। अपने शरीर को अंगूठों व पंजों के बल पर खड़ा की खड़ा कीजिए तथा आटे में आधा प्याला दूध मिलाइए। अब धीरे धीरे अपने शरीर को संतुलित कीजिए। अब दो अंडे फेंटिए, छः बार लगातार ऐसा कीजिए। अब छः बार लगातार बेचारा इसी तरह से करता रहेगा। पहले हाथ कूल्हों पर रखिए, बर्तन में आटा लेगा, फिर शरीर को अंगूठों पंजों के बल पर खड़ा कीजिए और आटे में आधा प्याला दूध मिलाइए, है ना, और शरीर को संतुलित कीजिए, है ना, दो अंडे फेंटिए और छः बार लगातार ऐसा कीजिए, ठीक है। इसके बाद घोल को आग पर चढ़ाकर ज़मीन पर लेट जाइए। दस मिनट बाद उतारिए और सूखे तौलिए से पोंछकर गर्मा गर्म परोसिए। पत्नी दस मिनट बीतने का इंतज़ार कर रही थी और पति महोदय चुपके चुपके सभी क्रियाएँ देख रहे थे। आग पर रखा बर्तन जल गया और ये सब देखकर गुस्से के स्थान पर पति महोदय की हँसी फूट पड़ी। नवविवाहिता भी अपनी मूर्खता पर हंस पड़ी। तो देखा आपने कि दो अनमेल बातें एक साथ प्रस्तुत हो जाने से विनोद का कारण बन गई, यानी कि हास्य का पात्र बन गई। इस प्रकार बातचीत में अनमेल प्रसंग हास्य व विनोद का कारण बन जाते हैं, ठीक है? तो देखिए किस तरह से अगर वो इसी बात पे अगर वो गुस्सा कर जाते, है ना, कुछ और बोल जाते तो फिर क्या होता, बात बढ़ जाती, लेकिन उन्होंने हंस दिया, है ना, तो वो भी अपनी मूर्खता वाली बात पर हंस पड़ी, है ना, तो बात वहीं ख़त्म हो गई। स्नायविक थकान, क्षोभ, मलाल, तुनक मिजाजी, चिड़चिड़ापन आदि सुखद संवाद के इन शत्रुओं को भी बातचीत में विनोद प्रियता का मरहम लगाकर पराजित किया जा सकता है। ठीक है, तो स्नायविक थकान होती है नाड़ियों की थकान, क्षोभ यानी क्रोध होता है, मलाल यानी दुख, तुनुक मिजाजी यानी जल्दी गुस्सा आ जाना। तो नाड़ियों की थकान, गुस्सा, दुख और जल्दी गुस्सा आ जाना, ये सब भी, ये सब क्या होता है, सुख व संवाद के ये शत्रु होते हैं। तो बातचीत में क्या कहते हैं, विनोद प्रियता का मरहम लगाकर इसको पराजित किया जा सकता है। एक आदमी तोते पकड़कर उन्हें सिखाने पढ़ाने के बाद उन्हें किसी आदमी को भेंट करके इनाम पाने का धंधा करता था। देखिए आपको कई उदाहरण दिए जा रहे हैं। पहला उदाहरण आपको दिया इन्होंने कि किस तरह से नवविवाहिता जो है वो रेडियो पर दो कार्यक्रम जो मिक्स हो गए थे, अब वो उसी के हिसाब से करे जा रही थी, है ना। पति महोदय जी ने हंस दिया, यानी कि मुस्कुराहट जो है किस तरह से जो सारे जो प्रसंग हुआ होता है उसको किस तरह से बदल देती है, हास्य में बदल देती है, बल्कि कहीं लड़ाई झगड़ा कलह क्लेश होने से बच जाता है। तो इस तरह से दूसरा भी देखिए, एक और जो उदाहरण आपको दिया जा रहा है, तो वो तोते पकड़ के क्या करता था, सिखाता पढ़ाता था और फिर उसके बाद किसी को भी भेंट कर देता था और इनाम पाता था, यही धंधा था उसका। एक बार बहुत सुंदर तोता उसके हाथ लग गया। इसे उसे इंसानी बोली सिखाई उसने और वह भविष्य की बात भी बता देता था। उस आदमी ने वह तोता बादशाह अकबर को भेंट कर इनाम पाया। बादशाह अकबर को उसने दे दिया, ठीक है, और इनाम मिला भाई उसको। अब बादशाह ने तोते की देखरेख के लिए एक व्यक्ति को नियुक्त कर दिया और हिदायत दी कि यदि तोता मर गया तो तुम्हें मार डाला जाएगा और तोते के मरने की खबर देने वाले को भी मार डाला जाएगा। तो मतलब जो उसकी देखरेख कर रहा था, अगर वो मर गया तो तो बेचारा गया, है ना, लेकिन खबर भी कैसे दे, अगर खबर दी तो भी मार डाला जाएगा, ठीक है। तो अब ये तो दोनों ओर से बेचारे, एक तरफ बेचारे खाई और एक तरफ, है ना, तो वो दोनों तरफ फंसने वाली बात हो गई। तो अब क्या करें, ठीक है। तो आज यहीं तक। अब इस तोते की देख रेख करने वाले का क्या हुआ और कैसे समस्या का समाधान निकला, ये हम कल पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। Till then bye and thank you.